देश नहीं पूरे विश्व में तरक्की कर लिए है। कुछ एकॉमर्स पर मुझूद है। कुछ पर मुझूद है। इसके पहले भी हम तमाम सारे मुद्दों कर बात कर चुके हैं। यह आपके जहन में सवाल उठा किसे एक ख्याल आया क्यों। कि यह बेठा कर अखी जाने चाहिए। इसके विज़ा आपकी सोच क्या। हम महिसूस करते हैं तो दिल से जान सका में। और दोनों उठाउने के बाद मैंने एक निरने लिया। कि जैसे लोग जीते जी निरने लेते हैं। कि में ब्रत्व के पश्चात अपने आखें दान कर जाऊंगा। में ब्रत्व के पश्चात अपना शरीर पूरा दान कर जाऊंगा। यह पॉजिटिव सोच है। लोगों ने मुझसे कहा कि आप अभी से उठावने की बाद जीते जी कैसे कर सकते हैं। तो मैं इसी तरीकी के पॉजिटिव सोच रखते हुए। मैंने घर में प्रस्ताव रखा और घरवालों ने भी इससा सहष स्विकार किया। और अब हमारे परिवार में कभी कोई मोत होगी। तो उठावन और जो शोगवेठक होती है वो हम इए उठावन इए शोगवेठक करेंगे। पुरी सम्विद्ना है आपके साथ है। आपने ये सुजहाव दिया, आपने विचार रखा। आपके परिवार ने भी आपके साथ अपनी सहमती चेताई। इसके नेपत्थे में जाना चाहता हूँ। और साथ में निश्यत्वर पर आप हमेशा शेहर में इतने जगों पर आते जाते हैं। शोगवेठक उठावना, दाहसंसकार, कई सारी चेजह आटे हैं। तो क्या वे चीजह थी जिसने आपको प्रेरीत किया और उसके पीछे कारण क्या, मैंशा क्या। देखिए, दाहसंसकार में जो करीबी लोग होते हैं। जिन्हें लगता है कि मुझे जाना ही है। करीबी लोग दाहसंसकार में जाते हैं। हो सकता है वो बाहरों कहीं, तो दाहसंसकार में नहीं पहुच पाए। जरूरी नहीं कि उठाओने में जाएंगे, घर पे भी जाकर मिल सकते हैं। अच्छा मेंने जो यह उठाओना जो प्लान किया है। कि में जरूरी जाते सब्सक्राओने में जो आप उठाओना जो कहीं जहाँ ज्याँस कि आ सकता है, पहें एदिकार हैं, जो आपके आपके करीब हैं वह सुक है। जन्नम, मरन और परन उसमें अपने आप आते हैं आप उन्हें बुलाई या ना बुलाएं उनका अधिकार है और पहुच जाते हैं जो इउठावना है अब अपने इसकी बात करें जो मेन कि एक पांच बजे तक पांच बजे का उठावना है एक फिक्स टाइम रहता है बेठक पांच से साड़े पांच से छे एक बेठक शोग बेठक रखी जाती है अब इस बेठक में आने के लिए आदमी बिल्कुल आखरी मूंके पर आने के सोंचता है कि आर पहले पहुच जाएंगे तो हमां करेंगे क्या मैं मेरा खुद का भी बोल रहा हूं मैं किसी लोगों से निए निए मेरा खुद का भी बता रूओ आपको कि हम इंतजार करते हैं पांच बजए हमें जाना है तो हम साड़े चार बज़े चाहY पीते हैं कि 15 मिंट में चाही पीके फिर निकलेंगे पांच में पांच की देरे पर पहूंचेंगे आदमी वहाँ जाता है और मतलब दो रूप रहते हैं वहाँ पर एक उठावने में तस्वीर के और परिवार के सामने आने के वक्त का एक बनाया हुआ चेहरा और एक वहाँ से जाने के बाद और दूर वाला चेहरा जिसमें आदमी अपनी हाहा ठीठी और यह सब चीज़ें करता रहता है और यहाँ बेठे हुए व्यक्ति को भी दिखती हैं चीज़ें सही कह रहा है तो यह मुझे कहीं न कहीं दिल में लगी बहुत सारी चीज़ें उठावने में आप गए बहुत सारे लोग आते हैं मैं यह नहीं कहना है कि सभी लोग इसा करते हैं लोगों को दुख रहता इसलिए आते हैं तो अधर पर भी आ सकते हैं मैं इस उठावने की पनबभा को बंद करना चाहरा हूं कि एक समय पर सिर्फ पांच बज़े ही क्यों दुख हो जिसको दूख हो वो फेस्बुक खोलेगा जिस पर उन्होंने इलेक्ट्रोनिक वीडिया जो यूस किया है इपोर्टल जो यूस किया है उस पर जाएगा अपनी समवेदना व्यक्त कर देगा एक बार क्या दस बार व्यक्त करो क्या अच्छा नहीं लग रहा है अभी याद आ रही है मुझे उनकी आप बार बार व्यक्त कीजिए और जो व्यक्त करेंगे वो लिखा हुआ रहेगा जहां आदमी दूसरा सामने वाला पढ़के उसको जब दुख में इस तरीकी की चीज़ा पढ़ता है तो उसके मन में और संबल आता है उसके मन में शक्ति आती है जब वो सब यह सब चीज़ा पढ़ता है उठाओने में भीड में आदमी आता है आकर चले जाता है हमें मालूम ही नहीं रहता कि कितने लोग आए मैं आपको बता रहा हूँ मुझे याद नहीं है पूरी तरीके सा अगर आप मेरे से मेरे पास अगर 500 लोग आए होँगे तो हो सकता है 200 लोगों के चेहरे मेरे दिमाग में अभी है 300 लोगों के चेहरे मेरे दिमाग में नहीं है अभी तो एक शुरुआत मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि घरी में पर वो बोल के कर सकते हैं घरा के कर सकते हैं यह उठाऊना और यह परमपरा में बंद करना चाहु और यह खर्चीले भी होते हैं उघरीет हारी जल रह Иtransky पयोटेशन भाहर यहां पर श्राइब कि साओना हो यह दुपिज्अन आदमी को वेवस्था करनी पड़ती है पहले कि वहां जाके गारी कहां लगांगा सोंचता है विचार करता है तो बहुत सारी समस्या है दूसरी भी तीके समस्या है बहुत सारी है समाधान की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं हाला कि निरज भाही ने बिल्कुल सही कहा है कि जिस जगह पर उठावना होता है महां पर अव्यवस्थित यातायात लोगों को पार्किंग की समस्या और अपने समय को कैसे बचाया जाए नियत समय पर पहुंच कर तुरंत बाहर निकला जाए और निकलते निकलते अपने दोस्तों से मिलना जूलना एक जनसंपर का जरिया भी लोग उठावने के या फुनेरल को मानते हैं तो कुल ठीक करें लेकि निरस भाई जो यह उठावना आप करने जा रहे हैं उसका ट्राफिक भी तो पोर्टल पर होगा उसका भी मेनेजमेंट आपको करना पड़ेगा ने बहुत सिंपल है आजकर यह उठावना आपने समझ कि आपने सिंपल सी पोस्ट बना के डाल दी जैसे हम सूचना देते हैं फ्लायर बनाते हैं आपने फ्लायर और नीचे संदेश लिए उसमें आदमी कभी भी जाके हो कर सकता है आपको उठावना है कि तीसरे दिन मुझे उठावना करना है आप फेस्बुक पे गए पांच मि कर सकता है कभी बाद में भी कर सकता है आप उस वक्त पोहँचना जरूरी थोड़ी है आप बाद में भी कर सकते हूं बिल्कुल ठीक है निश्चित तोर पर एक एसी परंपरा की शुरुवात करने का प्रयास कर रहे है निरिज भाई और मुझे लगता है कि जो लोग समय की क इतकी कमात八व कि का से गतते हैं गतету की怎么 पाइवायों मुण। चेह नज आ पिछानेरो के अङ work कर सकते हैं, इसके भावनाय के का लेकिती से जोड़े मिस्के साहनुगति, उसका सुगह नेखि रही ह सुगतिे हुड़े एक इसलोगते हैं। जानकारी मिल सकती है ये बात बिल्कु ठीक है निरेज भाई जब शोक सभाएं होती है किसी के किसी की मृत्य उपर तो उसके बाद उसके संबन में बखांग करने वालों का ताता लग जाता है लंबी चोड़ी शोक सभा होती है और बोलने का लाला इधर व्यक्ति होता है और मुझे लगता है कि जो लोग बोलते नहीं है जो सुनने के लिए वहाते है जो उस कारिकरम की मतला हकीकत है इसको मानी आप कि जो लोग महां आते हैं वे कहते हैं कि कि कितनी जल्दी शोक सभा कतम हो और कितनी जल्दी हम घर बेह जाएं। तो मैं दो घंटे पहले वहां पहुचकर शम्षान से लक्णियां जमान से लेकर कंडों की विवस्ता और सब पूरी तैयारी कर देता हूं कि शव को सिर्फ लाकर रखना रहे और मुखागनी दी जाएं। कि लोगों का समय बच जाएं। लोग आजकल हर चीज में समय बचाना चाहा है। भाग दोड़ बड़ी जिंदगी जब आदियों का समय कम होता है जैसे जैसे शहर की आबादी बढ़ती जा रही है जैसे शहर का विस्तार होता जा रहा है। वहाँ लोगों के पास समय की कमी हैं। किस तरह से इसको आगे बढ़ाया जाए। किस तरह से समय को कम किया जाए। यह प्रयास यह उठावने का निश्चित्वर पर सराहनी है। मुझे लगता है कि निश्चित्वर भाई एक सहासिक कदम उठा रहे है। सहासिक इसलिए और साथ परिवार की तारीफ करना चाहता हूं कि उन लोगों ने भी उनके इस कदम को में अपना साथ दिया है। निश्चित्वर पर आज का यूग है तेजी से बढ़ती लाइफस्टाइल हमारी भागम दौप भाग बड़ी जिंदगी जो है। उसमें इस तरह की चीजों की आवशक्ता महसूज की जा रही है। और सिर्फ उठाउने की आप बात करें नेरज भाई हमने कुछ दासंसकार ऐसे देखें जिसको लाइव स्टिम पर बेटे ने पिता जी के दासंसकार को विदेश में देखा है। तो यहां पहुंच नहीं सकता कई न कई ऐसे कारण होते हैं तो इसी भी चीजें होई है। पर बरहाल एक अच्छी शुरुवात करने का प्रयास करें हमारी शुप कामना है आपके साथ है। और निश्यत तोर पर मुझे लगता है कि इस प्रयास की सराहना आपको भी करना चाहिए। महज इसलिए नहीं कि एक नया प्रयास है। प्रयास इसके सारे इंगलों के अगर हम बात करें हम समय की बात करें प्रदुशन की बात करें आपके जो व्यस्ता भरी जिन्दगी होती उसकी बात करें। तो इसे तमाम सारे पहलू है जिन्दगी के जिस पर हम समझ सकते हैं कि एक सही दिशा में जा रहे हैं। कई बार आप जाते हैं और जब जिस वेक्ति के घर में शोख होता है उसके घर में उसके पास पहुंश कर आप अपने एक निरज भाई आप इजबास से सहमत होंगे कि एक ऐसी मुद्रा बना कर बिढ़ जाते हैं जैसे आपको बहुत सारा गम है लेकिन उस दर्वाजे से जब बाहर निकलते हैं तो फिर आपका वही सब कुछ चालू हो जाता है तो दिखावा जिंदगी में जरूरत नहीं है सब्वेदना और भावना इविक्त करना तो उसके मंच बोशता रहे है निरज भाई आपने हमसे बात चीत कि एक नाया इन्नोवेटिव प्रैस के इसके निर जोशी को दीजेज आपने हमस्काइब